Hello friends, welcome you to your own study channel Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए LEET यानी लेटरल इंजीनियरिंग एंट्रेंस टेस्ट का इंजीनियरिंग mechanics का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि आप सभी की प्रिपरेशन के लिए मैंने एक व्हाट्सएप ग्रुप क्रिएट किया है जिसमें आप लोगों को प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के साथ साथ स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। अगर आप अभी तक आप मेरे व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जुड़ सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको लेटरल एंट्री इंजीनियरिंग एग्जाम करके व्हाट्सएप ग्रुप क्रिएट किया गया है, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। आप वहाँ से जाके लिंक व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं, क्योंकि हमारे द्वारा इसमें टाइम टू टाइम आपको आपकी प्रिपरेशन के लिए इसमें स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करा दिए जाएंगे और आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको इस पर मिल सकते हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए, और अगर आपको वीडियो हमारा अच्छा लगे तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए, और साथ ही कोई सजेशन हो तो आप कमेंट बॉक्स में हमें अपने सजेशन दे सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो। ये इंजीनियरिंग mechanics का क्वेश्चन है, 2014 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है आपका। आप सभी जानते हैं कि आपके एग्जाम में टोटल 150 क्वेश्चंस आते हैं, जिसमें 1 to 50 आपके मैथ्स से क्वेश्चन होते हैं, 51 to 100 आपके इंजीनियरिंग mechanics से रहते हैं, और 100 to 150 आपके 50 क्वेश्चन आपके इंग्लिश से पूछे जाते हैं। तो हम यहाँ देखिए स्टार्ट करते हैं 51 से ही। क्वेश्चन नंबर 51 क्या कह रहा है? For the maximum horizontal range the angle of projection of the projectile should be. तो आप सभी जानते हैं हॉरिजॉन्टल रेंज का फॉर्मूला क्या होता है प्रोजेक्टाइल ये से, r equal to u square sine 2 alpha divided by g। ये मैक्सिमम रेंज कब होगा? जब साइन 2 अल्फा मैक्सिमम होगा। और ये मैक्सिमम होने के केस में क्या है, साइन, आप सभी जानते हैं साइन थीटा का रेंज क्या होता है, -1 to 1 होता है। तो अगर साइन 2 अल्फा 1 हो जाए तो ये क्या हो जाएगा, रेंज आपका मैक्सिमम हो जाएगा। तो साइन 2 अल्फा 1 कब होगा, साइन 90 डिग्री इक्वल टू आप जानते हैं 1 होता है। It means 2 alpha equal to 90 degree अगर लेके चले हम तो अल्फा इक्वल टू क्या हो जाएगा, 45 डिग्री। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, 45 degree. Clear है। अब आइए क्वेश्चन नंबर 52 पे। ये क्या कहता है, Question number 52 कह रहा है the resultant of two forces P and Q such that P is greater than Q acting along the same straight line but in opposite direction is given by। अब यहाँ ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है, acting along the same straight line but opposite in direction. It means आपको ये बताना चाह रहा है कि आपकी थीटा की वैल्यू क्या है, 180 डिग्री है। ठीक है, रिजल्टेंट इक्वल टू आप क्या जानते हैं फॉर्मूला, are equal to होता है R equal to होता है P square plus Q square plus 2PQ cos theta का अंडर रूट। यहाँ आप देखिए आपको क्या कह रहा है, टू इक्वल फोर्स, टू फोर्स कह रहा है पी एंड क्यू, तो और थीटा इक्वल टू हमने यहाँ देख लिया है क्यू 180 डिग्री होगा, तो P square plus Q square plus 2PQ cos 180 degree under root. यहाँ आप देखिएगा कि P square plus Q square plus cos 180 degree equal to क्या होता है, -1। तो यहाँ क्या हो जाएगा, ये -1 हो जाएगा तो -2PQ under root. तो ये क्या हो जा रहा है, आप देखिए ध्यान से, P square plus Q square minus 2PQ equal to क्या होता है, P plus Q का the whole square, और ये अंडर रूट है तो इसका क्या हो जाएगा, P plus Q। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, P plus Q। अब देखिए क्वेश्चन नंबर, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 53, the law of motion involve in the recoil of gun is. आप सभी जानते हैं कि हम जब गन से फायर करते हैं तो अपोजिट डायरेक्शन में रिकॉल होता है। तो ये Newton third law of motion है, ये आपने सभी पहले से ही बच्चे क्लास से ही पढ़ते आ रहे हैं कि every action and each action is equal and opposite reaction. तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, Newton third law of motion. अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 54, the force by which body is attracted toward the centre of the earth is called weight. Weight में क्या, वेट इक्वल टू क्या होता है, W equal to क्या होता है, mg। G क्या है आपका, ग्रेविटेशनल फोर्स है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 55, तो quantity of force is called. तो देखिए ऑप्शन नंबर ए क्या कह रहा है, क्वांटम। क्वांटम क्या होता है, ये एक नेचुरल यूनिट है जिसको पैकेट ऑफ एनर्जी भी कहते हैं। इम्पल्स क्या हुआ, it is a term that measure the overall effect of force acting over the time. क्या कहते हैं, जो फोर्स किसी स्पेसिफिक टाइम में कितना फोर्स उस पर एग्जर्ट हुआ उसी को हम क्या कहते हैं, इम्पल्स कहते हैं। तो the quantity of force is called क्या हो जाएगा आपका, इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, इम्पल्स, जिसका हम रिप्रेजेंट करते हैं इम्पल्स को, सिंबॉलिक फॉर्म इसका क्या है, जे। फॉर्मूला क्या हो जाएगा, F into del T. F क्या हो गया आपका फोर्स, डेल टी क्या हो गया आपका टाइम। इसका यूनिट क्या हो जाएगा, फोर्स का यूनिट आप जानते हैं न्यूटन, और टाइम का क्या हो जाएगा सेकेंड। तो इसका यूनिट हो जाएगा इम्पल्स का यूनिट न्यूटन सेकेंड। मैग्नीट्यूड आप सभी जानते हैं कि किसी भी चीज़ को मेजर करते हैं उसको क्या कहते हैं, मैग्नीट्यूड। जैसे अगर 10 न्यूटन है तो 10 क्या हो जाएगा आपका मैग्नीट्यूड हो जाएगा, न्यूटन क्या है वो यूनिट है। मोमेंटम अब की बात अगर देखें तो ये क्या हो जाएगा, it is measurement of mass in motion. ये क्या करता है, मास को मेजर करता है मोशन के फॉर्म में जब रहेगा तो। मोमेंटम इक्वल टू क्या होता है, मोमेंटम को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, पी से करते हैं। पी इक्वल टू क्या हो गया, momentum equal to P equal to m v। अब अगर ये यूनिट की बात देख कर ले तो मास का क्या यूनिट हो जाएगा, केजी, और वेलोसिटी का मीटर पर सेकेंड। तो इसका यूनिट हो जाएगा केजी मीटर पर सेकेंड। क्लियर है? ये सब तो आपने पहले भी पढ़ रखा है, शुरू से ही पढ़ते आ रहे हैं। ये बहुत ही आप जैसा देख रहे होंगे इतना टफ क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं, आप थोड़ी सी मेहनत करें तो अच्छा स्कोर कर सकते हैं और रैंक ला सकते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 56 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है 1 जूल मीन्स। तो जूल किस चीज़ का यूनिट होता है, वर्क एंड एनर्जी को हम मेजर करते हैं जूल से। तो वर्क क्या है आपका, it is, तो ये हो जाएगा जूल का डिफिनेशन हो जाएगा, it is equal to the work done by the force of 1 newton acting through 1 metre. तो ये देखिए ऑप्शन नंबर ए सही है, work is done by a force of 1 newton when it displace a body through 1 metre, it is equal to 1 joule. तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 57, the rate of change of momentum of a body equals the force impressed upon it is called। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, Newton's law of linear momentum. Linear momentum क्या होता है, it is defined as the product of mass into velocity. हमने अभी ऊपर ही मोमेंटम डिस्कस किया है, मोमेंटम इक्वल टू क्या होता है, मास इनटू वेलोसिटी। आप जैसा कि न्यूटन सेकेंड लॉ आपने पढ़ा है, क्या कहता है, the rate of change of momentum of a body equal to the force impressed upon it. तो ये न्यूटन सेकेंड लॉ किस चीज़ को डिफाइन करता है, फोर्स को डिफाइन करता है, ये आप सबने पढ़ा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Newton's. The rate of change of momentum of a body equal to the force impressed upon it is called linear Newton's law of linear momentum. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
अब देखिए question number 58, blank filling the blanks है, is the capacity to do work. तो क्या हो जाएगा इसका सही answer? Option number D, energy. Energy is the capacity to do work. ये सब तो आपने बहुत पहले ही फिजिक्स जब पढ़ा होगा तो पढ़ा होगा ये सारी चीज़ें। एनर्जी क्या होता है? Energy is the capacity to do work होता है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पावर को डिफाइन किया है, the rate of doing work is called power. तो ये 59 क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगर हम यूनिट की बात देख लें तो एनर्जी की यूनिट हमने अभी ये डिस्कस किया है। एनर्जी का यूनिट क्या हो जाएगा? जूल हो जाएगा। और अगर पावर की यूनिट की बात करें तो इसका पावर का यूनिट क्या होता है? वाट में हम पावर को मेजर करते हैं। अब देखते हैं next question, question number 60। Question number 60 क्या कर रहा है? The angle of inclination of a plane at which the body begins to move down the plane is called. तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, angle of friction. अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 61, kinetic energy due to filling the blanks है, motion of the body is the called kinetic energy of translation. यहाँ देखिए ट्रांसलेशन की बात की गई है, तो ट्रांसलेशन की बात की गई है तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, rectilinear motion होगा, तभी इसको काइनेटिक एनर्जी ऑफ ट्रांसलेशन कहते हैं। देखिए अगर हम बात करें काइनेटिक एनर्जी की, तो kinetic energy measure by the amount of work which the body can due to its motion. Motion में जो बॉडी रहता है उसके हम एनर्जी को मेजर, वर्क को मेजर करते हैं, उसको हम काइनेटिक एनर्जी कहते हैं। There are two types of kinetic energy. First kinetic energy of translation and second one is kinetic energy of rotation. तो जो ट्रांसलेशन होता है काइनेटिक एनर्जी वो ड्यू टू रेक्टिलिनियर मोशन, जैसे कार रोड पे मूव कर रहा है तो वो क्या हो जाएगा? काइनेटिक एनर्जी ऑफ ट्रांसलेशन हो जाएगा। Water moving in on a stream, तो ये आपका क्या हो जाएगा? काइनेटिक एनर्जी ऑफ ट्रांसलेशन हो जाएगा। लेकिन अगर हम बात कर दे fly wheel rotating about its axis, तो ये हो जाएगा काइनेटिक एनर्जी ऑफ रोटेशन। तो काइनेटिक एनर्जी ऑफ रोटेशन क्या होता है? Due to the motion of rotatory motion of the body. Clear है? अब आइए देखते हैं next question, question number 62, rate of change of displacement is called. तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वेलोसिटी। ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है। देखिए जो कुछ कुछ क्वेश्चन जो इजी पूछे गए हैं जिसको आप इजीली अटेम्प्ट कर सकते हैं और इन क्वेश्चनों को थोड़ा सा ध्यान देके आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं।
तो इन सारी चीज़ों को ध्यान रखिए। जैसे देखिए यूनिट से क्वेश्चंस बहुत पूछे जा रहे हैं, कुछ कुछ डिफिनेशन है, तो वो सारे चीज़ें मैंने, अगर आपका रिक्वेस्ट होगा तो ये सारे स्टडी मटेरियल आपको व्हाट्सअप लिंक पे प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। अगर आप कहेंगे तो इस पे आप मॉडल टेस्ट भी हम प्रिपेयर करके डाल सकते हैं, अगर आप लोगों का रिक्वेस्ट रहा तो। अगर मन है तो आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं, आपको वीडियो प्रॉपर मिलता जाएगा। अब देखिए question number 63, minimum distance between the point of projection and the point where the projectile strike the ground is called. तो इसे देखिए हम ड्राइंग से देख सकते हैं। देखिए क्या कह रहा है, ये क्या कह रहा है, minimum distance between the point of projection. अगर हमने यहाँ से किसी भी चीज़ को प्रोजेक्ट किया, ये क्या होगा, इस तरह जाके यहाँ से आएगा। यहाँ अगर हमने ये बॉल प्रोजेक्ट किया तो ये आके यहाँ मिला। तो minimum distance between the point of projection, ये है point of projection, and the point where the projectile strike, strike कहाँ किया, यहाँ किया, तो इस डिस्टेंस को पूछ रहा है। तो इस डिस्टेंस को हम क्या कहते हैं, रेंज कहते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, रेंज। अब देखिए question number 64, which of the following are vector quantity. तो ऑप्शंस क्या क्या दिए हुए हैं, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, ये तो वेक्टर क्वांटिटी ही है, angular velocity, this is also a vector quantity, and angular acceleration, ये भी क्या है आपका वेक्टर क्वांटिटी है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, all of this. अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है 65, the force which could replace all the other forces acting at a point which would produce the same effect as produced by the given forces is called. क्या कह रहा है, the force which could replace all other forces. जितने भी फोर्स, अगर किसी बॉडी पे कोई नंबर ऑफ फोर्सेस एक्ट हो रहे हैं तो कोई एक सिंगल फोर्स जिससे वो सारे फोर्स को हम रिप्लेस कर सकते हैं और सेम इफेक्ट के से, तो उसको क्या कहते हैं, आपका क्या बोलते हैं, रिजल्टेंट ऑफ फोर्सेस कहेंगे। जैसा कि नंबर ऑफ फोर्सेस एक्ट होते हैं तो हम रिजल्टेंट निकालते हैं, तो इसीलिए निकालते हैं क्योंकि रिजल्टेंट क्या हुआ, उसका सारे का सेम इफेक्ट देता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, resultant of forces. अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। को नेक्स्ट क्वेश्चन है 66, in order to completely specify the angular displacement by a vector it must fix. क्या होगा, डायरेक्शन तो फिक्स होना चाहिए, direction of the axis of rotation fix होना चाहिए, magnitude of the angular displacement ये भी होना चाहिए, and the senses of the angular displacement. तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, all of this.
अब देखिए question number 67, the force whose line of action are parallel and in the same direction is known as. इसका सही आंसर हो जाएगा लाइक पैरेलल फोर्सेस। कह रहा है क्या, line of action, the force whose line of action are parallel, line of action क्या हो, पैरेलल होने चाहिए, सेम डायरेक्शन में होने चाहिए, तो इसको हम क्या कहेंगे, लाइक पैरेलल फोर्सेस कहेंगे। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The energy possessed by a body by virtue of its position is called. ये सभी जानते हैं किसी बॉडी अगर पोसेस एनर्जी करता है वर्च्यू ऑफ पोजीशन की वजह से तो पोटेंशियल एनर्जी उसको कहते हैं, और मोशन की वजह से करता है तब काइनेटिक एनर्जी। रेस्ट ये पोजीशन की वजह से पोटेंशियल एंड मोशन की वजह से काइनेटिक एनर्जी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, potential energy. अब आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 69। 69 क्या कह रहा है? The slope on the road surface generally provided on the curve is known as angle of banking. इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। अब आइए देखते हैं next question, question number 70। The ratio of static friction to dynamic friction is always greater than 1। क्यों? क्योंकि स्टैटिक फ्रिक्शन हमेशा डायनेमिक फ्रिक्शन से क्या होता है, ज़्यादा होता है। तो अगर इसका रेशियो देखा जाए तो हमेशा क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन 1 होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब आइए देखते हैं next question 71, dynamics for the sub divided into. तो डायनेमिक्स को हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, ये क्या हो जाएगा, काइनेमेटिक्स एंड काइनेटिक्स। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगर हम देखें तो जैसे mechanics of the rigid body को हम डिवाइड करते हैं दो पार्ट में, स्टैटिक्स एंड डायनेमिक्स। तो हम यहाँ आपको कुछ लिख के देखिए थोड़ा बता देते हैं। Rigid mechanics of rigid body की बात करें हम तो इसको हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। ये क्या हो जाएगा, स्टैटिक्स, और ये हो जाएगा आपका डायनेमिक्स। और स्टैटिक्स को भी फर्दर हम दो में करते हैं डिवाइडेड, और हम डायनेमिक्स को दो में करते हैं, काइनेमेटिक्स एंड काइनेटिक्स, जिसका हम आपको यहाँ पे दिखा रखा है हमने। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 72, rigid body mechanics divided into two area. अभी जो हमने डिस्कस किया ये आपका स्टैटिक्स एंड डायनेमिक्स, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी।
अब देखिए question number 73, the friction experience by a body when the motion is known as. तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, dynamic friction. अगर हम मोशन की बात करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, डायनेमिक फ्रिक्शन, और अगर रेस्ट की बात करते हैं तब क्या होता है, स्टैटिक फ्रिक्शन होता है। तो when in rest तो स्टैटिक फ्रिक्शन हो जाएगा और डायनेमिक मोशन में रहेगा तो क्या हो जाएगा, डायनेमिक फ्रिक्शन होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 74, filling the blanks है। ए स्पेस दिया हुआ है, represent the effect of loading which assume to act at a point on a body. तो क्या हो, इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, a concentrated force represent the effect of loading which assume to act at a point of the body. किसी पॉइंट पे एक्ट कर ये कर रहा है तो ये क्या हो जाएगा, कॉन्सेंट्रेटेड फोर्स हो जाएगा आपका। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 75 देखिए, the branch of engineering mechanics which deal the forces and their effects which acting upon the body is in motion. तो मोशन की बात करें, हमने अभी ही पढ़ा है, मोशन का रहेगा तो अभी बताया है तो डायनेमिक्स हो जाएगा, और रेस्ट की बात करेंगे तो स्टैटिक्स हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 75 का ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि ये मोशन की बात कर रहा है तो ये डायनेमिक्स हो जाएगा। देखिए सेम क्वेश्चन रिपीट किया गया है, लेकिन ये रेस्ट की बात कर रहा है 76 में, तो ये क्या हो जाएगा, स्टैटिक्स। तो इसका भी ऑप्शन नंबर डी है क्या, स्टैटिक्स, तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, स्टैटिक्स। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 77 की बात करें, if the resultant of two equal forces has the same magnitude is either of the forces then the angle between the two forces is. क्या कह रहा है आपको कि resultant of two equal forces, मतलब टू फोर्स अगर हम कोई बात मान लें, दो फोर्स आपका क्या है, P है, सेम ही है, तो दोनों फोर्स P हो जाएगा, and the same magnitude, magnitude दोनों का सेम है, P हम मान लिया हमने, then the angle between the two forces is, तो रिजल्टेंट, हम रिजल्टेंट इक्वल टू क्या जानते हैं, R equal to हमने पहले ही देखा है, P square plus R square sorry Q square plus 2PQ cos theta का अंडर रूट। तो हम दो कह रहा सेम फोर्सेस है तो हम P square plus P square लिख सकते हैं, प्लस 2p square हो जाएगा कॉस थीटा। यहाँ रिजल्टेंट आपका क्या दे रहा है, आपका p ही है, ठीक है। तो अगर ये अंडर रूट को हम इधर करेंगे तो ये पी स्क्वायर ही हो जाएगा, तो ये कैंसिल कर दीजिए। तो अगर देखिएगा p square plus 2p square plus cos theta equal to क्या हो गया, 0। इसको हम यहाँ पे देखते हैं तो क्या हो जाएगा, इधर कर ये पी पी स्क्वायर कॉमन ले लिया हमने, इधर जाके क्या हो जाएगा, देखिए 2p square plus sorry 2p square cos theta equal to minus p square, ये पी स्क्वायर पी स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, तो कॉस थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, -1/2। Cos theta equal to -1/2 किस में होता है, थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा तब आपका 120 डिग्री। तो ऑप्शन नंबर 120 डिग्री क्या है, डी है। अब देखिए 78 question number, the unit of angular acceleration, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, radians per second square. अब क्वेश्चन नंबर 79 देखते हैं, the static friction is always, अभी हमने डिस्कस किया है, static friction is always greater than the dynamic friction, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 80 देखते हैं, which of the following is a scalar quantity. Force is a vector quantity, speed हम जानते हैं स्केलर क्वांटिटी होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B. Velocity vector quantity है, एक्सेलरेशन भी वेक्टर क्वांटिटी है। वेक्टर क्वांटिटी किसे कहते हैं, जिसमें मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी हो, तो फोर्स में भी डायरेक्शन होता है, वेलोसिटी में भी एंड एक्सेलरेशन में भी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, स्पीड। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 81 क्या कह रहा है, when the spring of watch is wound it possesses a, तो इसका सही आंसर हो जाएगा strain energy, option number A. क्या ये प्रोसेस करता है, स्ट्रेन एनर्जी प्रोसेस करता है। अब क्वेश्चन नंबर 82 देखिए, the acceleration of a particle moving with a simple harmonic motion is, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, जीरो होता है मीन पोजीशन पे, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखते हैं question number 83, the force whose line of action lie on the same line, तो क्या हो जाएगा, सेम लाइन पे अगर लाइन कर रहा है तो क्या हो जाएगा आपका, कॉलिनियर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए सेम एक जैसे ही क्वेश्चन है, the force which meet at a point, अगर एक पॉइंट पे मीट करता है तो क्या हो जाएगा, कंकुरेंट फोर्सेस हो जाएगा। सेम लाइन पे करेगा तो क्या हो जाएगा, कॉलिनियर हो जाएगा, और सेम प्लेन पे होगा तो क्या हो जाएगा, कोप्लानर फोर्सेस होगा।
तो 83 84 हो गया क्लियर। अब 85 देखते हैं। The force which meet at a point, एक पॉइंट पे मीट कर रहा है मतलब concurrent, but their line of action does not lie on the same plane, मतलब नॉन कॉप्लेनर। तो इसका सही आंसर देखिए, non coplanar and concurrent forces, क्योंकि एक पॉइंट पे मीट कर रहा है तो कंकुरेंट हो गया, बट एक प्लेन पे नहीं है तो नॉन कॉप्लेनर हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, non coplanar concurrent forces. अब देखिए क्वेश्चन नंबर 86 क्या कर रहा है, the process of the finding out the resultant forces of a number of given forces is called. तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, composition of forces. अब देखिए क्वेश्चन नंबर 87 पे आते हैं। The process of splitting up the given forces into the number of component, कोई एक फोर्स को नंबर ऑफ कंपोनेंट में हम स्प्लिट करते हैं without the changing its effect, इसके इफेक्ट को हम चेंज नहीं करते ऑन the body, तो क्या होता है आपका, आप इसका सही आंसर है 87 का option number A, resolution of forces. अब आइए देखते हैं next question, question number 88, the moment of force is, इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, equal to, the moment of force is equal to the product of force and perpendicular distance of the point about which the moment is required and the line of action of the force. Moment equal to क्या होता है, force into perpendicular distance about which, जहाँ पे से हम मोमेंट निकालना चाहते हैं वहाँ के बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस हम देखते हैं फोर्स एक्ट हुआ उसके। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पूछ रहा है the SI unit of moment. तो मोमेंट इक्वल टू हमने क्या पढ़ा, force into perpendicular distance. Force का यूनिट क्या होता है, न्यूटन। डिस्टेंस का क्या हो गया आपका, मीटर। तो यूनिट क्या हो जाएगा मोमेंट का, न्यूटन मीटर। तो ऑप्शन 89 का सही आंसर हो जाएगा option number D, newton metre. दोनों क्वेश्चन क्लियर है। अब आइए क्वेश्चन नंबर 90 की ओर चलते हैं। 90 क्वेश्चन नंबर क्या कह रहा है, the algebraic sum of forces constituting the couple is, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्या होता है, जीरो होगा। अगर किसी भी कंस्टिट्यूशन कपल का हम अलजेब्रिक सम फोर्स करें तो क्या हो जाएगा, जीरो आएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी। हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें 91, तो the force which bring the set of forces in equilibrium is called, तो क्या हो जाएगा, रिजल्टेंट कहते हैं the force. तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, रिजल्टेंट। अगर हम बात करें, हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, if two body are the light and the other heavy are equal kinetic energy which has one greater momentum. तो कह रहा है कि दो बॉडी कोई m1 और m2 है, उस m1 is greater than m2, उसका वेट ज़्यादा है, एक का वेट कम है, बट क्या कह रहा है काइनेटिक एनर्जी सेम है, तो मोमेंटम किसका ज़्यादा होगा? तो मोमेंटम किसका ज़्यादा होगा? जिस बॉडी का वेट ज़्यादा होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, heavy body. अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 95 क्वेश्चन नंबर क्या कह रहा है, the angular moment of a system is conserved if there is no there are no torque present. अगर हम बात कर रहे हैं एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन की, तो angular momentum conservation, the conservation of angular momentum क्या कहता है, when no external torque act on a object no change at angular momentum. अगर कोई एंगुलर मोमेंटम एक्ट नहीं कर रहा है, एक्सटर्नल टॉर्क एक्ट नहीं कर रहा है बॉडी पे, तो उसमें एंगुलर मोमेंटम में कोई चेंज नहीं आएगा। अगर हम कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम की बात करें तो if there is no external forces act on the body then there is no change in linear momentum. अगर एक्सटर्नल फोर्स नहीं एक्ट कर रहा है तो उसके लीनियर मोमेंटम में कोई चेंजेस नहीं आएंगे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, no torque present. अब क्वेश्चन नंबर 96 देखें, the perfectly elastic body the value of coefficient of restitution. तो अगर हम बात करें कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन होता क्या है, तो इसको हम अगर सिंपल फॉर्म में देखें तो कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन को हम कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन को हम COR से कर रहे हैं, तो COR का रेंज हो गया 0 से 1 हो गया, और COR equal to क्या हो गया, final restitution final relative velocity divided by initial relative velocity. अगर हम परफेक्टली इलास्टिक बॉडी के केस में देखें तो COR equal to क्या हो जाता है, 0 हो, इनइलास्टिक के केस में 0 होगा और इलास्टिक के केस में 1 हो जाएगा, क्योंकि फाइनल रिलेटिव वेलोसिटी इक्वल होता है इनिशियल रिलेटिव वेलोसिटी से परफेक्टली इलास्टिक के केस में। तो यहाँ अगर हम क्वेश्चन देखें तो परफेक्टली इलास्टिक की बात की गई है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर 97 क्या कह रहा है, एक कपल रिप्रोड्यूस, तो ये कपल क्या प्रोड्यूस करता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा रोटेशनल मोशन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, rotational motion. अब हम देखें question next question 98, whenever force act on a body and the body undergoes a displacement then work is said to be done. अगर फोर्स एक्ट हो रहा है, अगर उसमें डिस्प्लेसमेंट हुआ है तो क्या हो जाएगा, वर्क कहा जाएगा कि हुआ है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, work is said to be done. अब देखिए question number 99, if the gravitational acceleration at any place is double then the weight of the body will be. Weight equal to क्या होता है, वेट इक्वल टू होता है mg। अगर g double करोगे, 2 टाइम्स करोगे तो क्या हो जाएगा, वेट भी आपका 2 टाइम्स हो जाएगा। ठीक है, तो वेट वुड भी डबल हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए बात करें लास्ट क्वेश्चन की, तो लास्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, the ratio of moment of inertia of a circular body about its x axis to that about y axis. तो इसका क्या हो जाएगा सही answer option number B 1 होगा, क्योंकि सर्कुलर बॉडी क्या होता है, सिमेट्रिकल होता है एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के अबाउट, तो इसका moment of inertia x axis और वाई एक्सिस के अबाउट क्या होगा, सेम होगा, तो दोनों का अगर रेशियो लेंगे तो क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा। तो ये था आपके 2014 के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करें, और अगर कोई भी सजेशन है, कुछ आपको आपकी कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आया हो तो आप कमेंट में करके हमसे पूछ सकते हैं। और जैसा कि हमने अभी आपको पहले ही वह ऊपर में बताया था कि हमने एक व्हाट्सएप ग्रुप क्रिएट किया है जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आप वहां से जाके हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ सकते हैं और अपनी क्वेरी वहां पे रख सकते हैं, और अगर कोई सजेशन हो तो आप वहां पे दे सकते हैं। और आपको वहां पे प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड करवाए जाएंगे, आपके लिए स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कराया जाएगा। और अगर आपको इस टाइप से और कुछ वीडियो चाहिए या फिर आपको मॉडल टेस्ट पेपर चाहिए या फिर आपको mechanics से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज चाहिए तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपके कमेंट के अनुसार हम उस पर वीडियो बनाएंगे। तो thanks for watching, thank you.